बात कर रहे हैं आरजेडी स्री लंबित विधायक राजबल्लव यादो की राजबल्लव यादो की किस्वत पर आज फैसला होना है उनको सजा सुनाई जाएगी या फिर रिहाई के बाद राज़त को राहत मिलेगी इस बारे में नजरे बनी हुई है आपको बता दें कि राज दुशकर्म जैसे गंभीर आरोप लगे हैं इसके साती साथ राजबल्लव समेर कुल पाच आरोपियों पर आज फैसला संभव है आपको बता दें कि वर्ष 2016 के फरवरी में ये मामला सामने आया था जब राजबल्लव यादो के खिलाफ केस दर्च किये गए थे इसके साती स जून 2016 में निलंबित राजब विधायक राजबल्लव यादो और अन आरोपियों खिलाफ आरोप तै हुए थे दुशकर्म की इस चर्चित मामले में पांच अन आरोपियों पर भी फैसला आज आने की संभावना है इसमें लालु यादो के करीबी और आरजबित विधायक राजबल्लव यादो के इलावा संदीप सुमन, राधा देवी, राधा की बेटी सुलेखा देवी, छोटी उर्फ अरपिता और टीशु कुमार अभ्यूक्त बनाए गये हैं। मौझूद थे, जिसके बाद यह पूरा मामला सामने आया। बार बार पीडित लड़की का भी बयान कोर्ट में दर्च कराए गया है, इसके साथी साथ कई मामलों में लगतार ट्रैल होते रहें। अब राजबल्लव यादो की किसमत का फैसला आज 15 दिसंबर को होने की पू लंबित विधायक राजबल्लव यादो को रिहाई मिलती है या फिर उनको सजा सुनाई जाती है। फिलहाल लंबे समय से इस मामले में लगतार सुनवाई चल रही थी और आज माना जा रहा है कि इस मामले में कोर्ट अपना फैसला दे गया। हम आपको बिहार समेत देश- छोटी बड़ी जूड़ी नोटिफिकेशन्स मिलती रहें।